भूयांसि नमांसि। राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान के उच्चतर माध्यमिक कक्षा में संस्कृत साहित्य विषय के अंतर्गत हम उत्तर Ramcharitm की प्रस्तावना पढ़ रहे हैं। पिछली कक्षाओं में हमने चार श्लोकों को पढ़ा था, जिसमें नांदी मंगलाचरण होता है, पुनः निर्देश किया जाता है और जो राजमहल है उसमें शांति व्याप्त थी। उस शांति का कारण क्या है वह नट बतलाता है। नट के बतलाने के बाद और सीता गर्भिणी हैं, सभी लोग ऋष्यशृंग के आश्रम पर गए हुए हैं, इसलिए भी शांति है, ऐसा हमने संपूर्ण वृत्तांत जाना था। उसके आगे सूत्रधार क्या कहता है इसे हम इन अंशों के द्वारा पढ़ेंगे। सूत्रधारः तत्किमनेन एहि राजद्वारमेव स्वजाति समयेन उपतिष्ठावः। नटः तेन हि निरूपयतु राज्ञः सुपरिशुद्धाम् उपस्थान स्तोत्र पद्धतिं भावः। सूत्रधारः मारिष सर्वथा व्यवहर्तव्यं कुतो ह्यवचनीयता। यथा स्त्रीणां तथा वाचां साधुत्वे दुर्जनो जनः। सूत्रधार कहता है तर्हि अनेन उत्सव विराम हेतोः अनेन चिंतनेन किम साध्यते। उत्सव रुक गया है, शांत हो गया है वातावरण, इससे क्या समझते हैं, इससे क्या सिद्ध होता है? स्वजाति समयेन स्वजात्याः चारण जात्याः समयेन, जो चारण वर्ग है उसके द्वारा क्या आचरण किया जाता है? तो वो चारण वर्ग जब अपना कार्य कर रहा होता है तो गान करता है, और जब गान का कार्य, बोलने का कार्य बंद हो गया तो जाकर के शांति से खड़ा हो जाता है, एक जगह स्थिर होता है। तो सूत्रधार कह रहा है कि चिंतनेन किम साध्यते, शांति हो गई है, इससे यह पता चलता है कि अब हमें राजद्वार के पास में राज्ञः रामस्य प्रतिहारम उपतिष्ठावः, जो द्वार है उसमें जो प्रतिहारी है, जो द्वारपाल है, उसके पास में चल के रुक जाना चाहिए, स्थित हो जाना चाहिए।
नट कहता है, तेन राजद्वारे स्तुतेः पठनीयता निरूपयतु। राजद्वार पर स्तुति की पठनीयता के विषय में चिंतन करो कि वहां पे जो बोला जाए वह शुद्ध होना चाहिए, दोष शून्य होना चाहिए। तो राज समीप गमनार्थाम स्तुति परिपाटीम भावः विद्वान, विद्वानों के द्वारा वहां पर जो स्तवन किया जाना चाहिए, जो बोला जाना चाहिए, वह सर्वथा दोष शून्य हो, ऐसा निश्चय ही ध्यान रखना चाहिए। सूत्रधारः मारिष, यह एक नया शब्द है बच्चों के लिए। मारिष अर्थात मर्षति दोषान इति मारिष, जो दोषों को अपने दूर रखता है। इसके पर्याय के रूप में हम आर्य शब्द को या मान्याः श्रेष्ठाः इस तरह के शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं। तो मारिष अर्थात आर्य, यह संबोधन है। सर्वथा श्लोक के अन्वयार्थ को हम देखेंगे। ये सर्वथा अर्थात समस्त प्रकारेण व्यवहर्तव्यम, अच्छी प्रकार से व्यवहार करना चाहिए। कथम अवचनीयता निर्दोषता कुतः कस्मात् कस्मात् कारणात् यतो हि लोकः येन प्रकारेण स्त्रीणां नारीणां तेनैव प्रकारेण वाचां वाणीनां साधुत्वे सत्यतायां दुर्जनः दोषदर्शी भवति। जिस प्रकार से वाणी में सत्यता का आधान होना चाहिए, वाणी जो है शुद्ध होनी चाहिए, दोष रहित होनी चाहिए, तो शुद्ध वाणी अच्छे व्यवहार की प्रदाता होती है। सत्ययुक्त जो वाणी है वह अच्छे व्यवहार को बताती है, व्यक्ति के व्यक्तित्व को बताती है। तो वाणी नाम साधुत्वे सत्यता भवेत्। दोषदर्शी यः भवति स तु दोषमेव पश्यति सर्वथा। एतदर्थं दोषः न स्यात्, परिशुद्धता स्यात्, तत्र हेयता न भवेत्। एतदर्थम् अस्माकं वाणी परिशुद्धता वा परिश परिदोषरहिता स्यात्, परिनिष्ठिता स्यात् इत्यर्थः। व्याकरण पदार्थः अत्र अस्ति। सर्वथा इति अव्ययपदं, सर्वशब्दात्थाल प्रत्यये सर्वथा इति रूपं सिद्ध्यति। पुनः व्यवहर्तव्यं वि उपसर्गपूर्वक पुनश्च अव, एतयोः उपसर्गयोः यत्र प्रयोगः तर्हि उपसर्गद्वयपूर्वकात् हरिधातोः तव्यत् प्रत्यये कृते व्यवहर्तव्यमिति रूपम्। अवचनीयता वचनीयं दोषः तस्य भावः इति तल्प्रत्ययः। वचनीयता न वचनीयता अवचनीयता, अर्थात यन्न वक्तव्यं यत् वक्तुं नोचितं तत् अवचनीयता। अत्र नैतत्पुरुष समासः। कुतो ह्यवचनीयता अत्र सन्धिः वर्तते। कुतः हि अवचनीयता, कुतः ह्यवचनीयता इत्यने कुतः हि अनयोः पदयोः मध्ये तावत् विसर्गसन्धिः, पुनश्च हि अवचनीयता एतयोर्मध्ये यणसन्धिः। दुर्जनो जनः दुर्जनः, तर्हि दुर्जनः जनः अत्रापि विसर्गसन्धिः दुर्जनो जनः एवं रूपेण। अत्र श्लोके कुतो ह्यवचनीयता इति वाक्यं प्रति उत्तरार्धवाक्यार्थस्य हेतुत्वात् काव्यलिंगम् अलंकारः। यथा स्त्रीणां तथा वाचाम् अत्र उपमालंकारः। श्लोके अत्रापि अनुष्टुभेव छन्दः। नटः वदति अतिदुर्जन इति वक्तव्यं। कथं? देव्यामपि हि वैदेह्यां सापवादो यतो जनः रक्षो गृहस्थितिर्मूलम् अग्निशुद्धौ त्वनिश्चयः। सूत्रधारः यदि पुनरियं किं वदन्ति महाराजं प्रति स्यन्देत ततः कष्टं स्यात्। नटः किं वदति? अतिदुर्जन अतिदोषदर्शी इति वक्तव्यम। ये तो बहुत अधिक दोषों को देखने वाला है, अत्यधिक दुर्जन है, ऐसा कहना चाहिए। क्यों ऐसा कहना चाहिए? तो इस श्लोक के द्वारा कहते हैं यतो ही, जिस कारण से लोकः देव्याम परमपूज्यायां वैदेह्यां जनकतनयायाम, जिस कारण से लोक, यह समाज, परम पूज्य जो वैदेही हैं, जनक नंदिनी सीता हैं, उन पर भी सापवादः निंदा परः वर्तते। वह सम, यह समाज परम पवित्र सीता पर भी अपवाद युक्त है। अपवाद से युक्त जो दृष्टि है, निंदा से युक्त दृष्टि से के साथ देखता है। रक्षो कारण क्या है, क्यों सीता को निंदित दृष्टि से देख रहा है समाज? कहा रक्षो गृह स्थिति ही, रक्षसाम गृहम रक्षगृहम अथवा रक्षसः गृहम रक्षगृहम, तत्र स्थिति। रावण गृह में निवास करने के कारण सीता को दोष की दृष्टि से देखता है समाज। यद्यपि अग्निशुद्धौ अग्नि परीक्षायां तु जनस्य अनिश्चयः निर्णयाभावः संशयः अस्ति। यद्यपि सीता ने अग्नि परीक्षा दी थी, अग्नि के द्वारा उन्होंने अपनी शुद्धता को प्रमाणित किया, तथापि समाज, लोक अनिश्चयात्मिका बुद्धि से ग्रस्त है और अनिश्चयात्मिका बुद्धि पतन का कारण होती है। इस कारण वह संशयग्रस्त है, निर्णय नहीं कर पाता कि अग्नि परीक्षा के बाद भी कोई परिशुद्ध कैसे नहीं होगा। पुनः सूत्रधारः वदति, सूत्रधार कहता है, यदि पुनः चेत इयम ऐसा किम वदन्ति जनश्रुतिः, यह किम वदन्ति लोक, लोक अपवाद, लोक में जो व्यवहार किया जा रहा है महाराजा के प्रति, राजा राम के प्रति इस प्रकार की बात यदि की जा रही है, यदि एतादृशी वार्ता प्रतिस्यन्देत, इस प्रकार का प्रचार प्रसार होगा, प्रस्रवेत, तर्हि कष्टम स्यात्। भगवान राम को, राजा राम को सुन करके कष्ट होगा कि लोक में सीता के प्रति इस प्रकार से अपवाद चल रहा है, क्योंकि समाज तो दोषदर्शी है, समाज दोष को अधिक देखता है। आप एक श्वेत पत्र पर एक बिंदु का निर्धारण कर दीजिए और किसी से पूछिए इस कागज में विशेष क्या है, तो वह कहेगा इसमें एक बिंदु है। संपूर्ण श्वेत पत्र है, उसमें कुछ भी लिखा जा सकता है, कुछ भी अंकित किया जा सकता है, नाना प्रकार के चित्र बनाए जा सकते हैं, उसका विविध कलाओं में प्रयोग करके अनेक आकृतियां बनाई जा सकती हैं। उन सारी विशिष्टताओं को नहीं बताएगा, अपितु उस दोष को जरूर देखेगा। प्रथम वैसे ही सीता के प्रति समाज दोषदर्शी है, अतः सत्यवादी होना चाहिए, यथार्थ देखना चाहिए। इस श्लोक में और अनुच्छेद में कुछ पद हैं, जैसे वैदेह्याम। यदि इसके व्याकरण को देखें तो विदेहस्य अपत्यम स्त्री, इस अर्थ में विदेह शब्द से ऐ प्रत्यय होता है, तद्धित प्रत्यय है, और ऐ प्रत्यय करने के बाद स्त्रीत्व की विवक्षा में गीप प्रत्यय होगा तो वैदेही शब्द बनेगा, और वैदेही शब्द के सप्तमी का एक वचन रूप है वैदेह्याम यथा नद्याम।
ऐसे ही। सापवादः अपवादेन सह, अपवादः लांछनम, अपवाद के साथ जो है उसे सापवादः यहाँ कहा गया है। रक्षो गृह स्थिति, रक्षसः गृहं रक्षो गृहम अथवा रक्षसां गृहं रक्षो गृहम, यह षष्ठी तत्पुरुष समास है। और रक्षो गृहे स्थिति, रक्षो गृह स्थिति, यह षष्ठी तत्पुरुष समास होगा। दो समास इस पद में है। अग्निशुद्धौ, अग्नौ शुद्धि अग्निशुद्धि, यह सप्तमी तत्पुरुष समास होगा और पुनः सप्तमी का एक वचन रूप होगा अग्निशुद्धौ, हरि के समान रूप चलेगा। अनिश्चयः न निश्चयः इति अनिश्चय है, यहाँ पे नई तत्पुरुष समास है, निश्चयस्य अभावः इत्यर्थः। सापवादो यतो जनः, यहाँ पे संधि हम देख रहे हैं कि सापवादः यतः दोनों में ही विसर्ग संधि है, विसर्ग को उकार होता है, असिद्ध हो जाएगा तो, और उ को गुण हो करके सापवादो और यतो ये दोनों पद बनते हैं। रक्षो गृह स्थितिर मूलम अग्निशुद्धौ, रक्षो गृह स्थिति ही एक पद, दूसरा मूलम और तीसरा अग्निशुद्धौ, ये तीनों को अलग अलग करेंगे तो स्थिति का विसर्ग जब बाद में अवसान नहीं रहेगा, कोई पद आ जाता है तो विसर्ग असिद्ध हो जाता है, वह रेफ ऊपर चला जाता है, क्योंकि हर्षवर्ण परे होने पर पूर्व में यदि हलंत रेफ है तो वह वर्ण के ऊर्ध्व बैठ जाता है, ऊपरगामी होता है। और मूलम के मकार में अग्निशुद्धौ का आकार मिल जाएगा तो पूरा पूरा जो रक्त वर्ण में हम देख रहे हैं, लाल कलर में देख रहे हैं, रक्षो गृह स्थितिर मूलम अग्निशुद्धौ, यह पद होगा। और त्वनिश्चय में तु अनिश्चय त्वनिश्चय यण हो जाएगा तो उकार को वकार आदेश होकर त्वनिश्चय यह पद बनेगा। देव्यामपि इति श्लोके दोषाभावे सत्यपि दोष कथना, दोष के नहीं होने पर भी दोष को जब कहा जाता है तो विभावना अलंकार होता है। ऐसे ही अग्निशुद्धौ यहाँ पर भी अविश्वास कारण से विशेषोक्ति अलंकार है। और अति दुर्जनः इति वक्तव्यम इति वाक्यम प्रति पूर्ण वाक्यस्य हेतुत्वात्, हेतु होने के कारण काव्यलिंग अलंकार है और श्लोक में अनुष्टुप छंद है। ऐसा हमने पढ़ा। मूल अंश को हम देखेंगे। पुनः नट कहता है सर्वथा ऋषयो देवाश्च श्रेयो विधास्यन्ति, अर्थात भली प्रकार से देवता ऋषि कल्याण करेंगे। श्रेयः विधास्यन्ति अर्थात कल्याणम विधास्यन्ति, कल्याण करेंगे। परिक्रम्य, वह चारों तरफ घूमता है, परिभ्रमण करता है। परिक्रम अर्थात परिभ्रमणम कृत्वा। भो भो क्वेदानीम महाराजः, महाराज कहाँ हैं?
यद्यपि राजमहल शांत है, लेकिन महाराज कहाँ हैं? राजा राम तो ऋष्यशृंग के आश्रम नहीं गए हैं। तब तक वह नट अभिनय करता है आकर्ण्य सुन करके। एवं जनाः कथयन्ति, लोग कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं? स्नेहात् सभा जयितुमेत्य दिनान्यमूनि नीत्वोत्सवेन जनकोऽद्य गतो विदेहान् देव्यास्ततो विमनसः परिसान्त्वनाय धर्मात् सनाद्विशति वासगृहं नरेन्द्रः। ऐसा कहकर इतनी निष्क्रांतौ वह नट और सूत्रधार दोनों चले जाते हैं। श्लोक के अर्थ को हम इस प्रकार समझते हैं। जब नट ने कहा कि भली प्रकार से सबका कल्याण हो, वशिष्ठ वाल्मीकि प्रमुख देवाः गंगा पृथिव्यादयः देवताः च श्रेयाः कल्याणं विधास्यन्ति, ये सभी भली प्रकार से कल्याण करेंगे। ऐसा कह के नट श्लोक कहता है, भो भो हे हे क्वा इदानीं महाराजा, महाराज कहाँ हैं इस समय, वो कुत्र कहाँ हैं? आकर्ण्य सुन करके इत्थम जनाः कथयन्ति, लोग कह रहे हैं, स्नेहात अर्थात प्रेम से, प्रेम प्रेमणः सभा जयितुम, अपने प्रेम को प्रकट करने के लिए, अभिनंदितुम रामचंद्रम अभिनंदितुम एत्य अयोध्याम आगत्य। सभी लोग जो थे राम के अभिनंदन में अयोध्या आए हुए थे। अमूनि दिनानि एत्य, कुछ दिन रहे, कुछ दिन यहाँ पर बिता करके, और कैसे बिताया उन्होंने, तो कहा उत्सवेन, प्रमोद से, आनंद से, राम के राज्याभिषेक का जो पट्टाभिषेक का उत्सव है, उस उत्सव में कुछ दिन आनंद पूर्वक नीत्वा अर्थात यापन करते हुए कुछ दिन तक उन्होंने सानंद अयोध्या में आवास किया। पुनः जनकः विदेहाधिपतः विदेहाधिपः अद्य अस्मिन् दिने, आज सीता के पिता जो जनक हैं, विदेह के राजा हैं, वो अपने देश को चले गए। स्वजनपदम जनकपुरीम गतः अर्थात प्रस्थितः, अपने राज्य को चले गए, जनकपुरी को प्रस्थान कर चुके हैं। ततः तस्मात् कारणात्, पिता के गमन कारण से, विमनसः सीता, सीतायाः, सीता दुखी हैं। किसी का भी पिता जब पुत्री को छोड़कर अपने घर चला जाता है तो मन खिन्न होता है, और पिता ही नहीं कोई भी अपना जिससे हमारा लगाव है, वह जब त्याग करके उसके साथ वियोग होता है तो मन में खिन्नता आना स्वाभाविक है, तो सीता भी खिन्न है। तो उनके मनोविनोद के लिए, उनकी सांत्वना के लिए नरेंद्र रामचंद्र, जो राजा राम हैं, वो धर्म सिंहासनात् अपने उस राज सिंहासन से उठ करके वासगृहम सीता निवास स्थानम, जो रानी का निवास स्थान है, उस अंतःपुर को विशति अर्थात प्रवेश करते हैं महाराजा राम, सीता के अंतःपुर में चले जाते हैं। इस श्लोक में और अनुच्छेद में दो पदों को हम देख रहे हैं व्याकरण विमर्श के अंतर्गत। एत्य यह क्रियापद है, इण गतौ धातु है, इण गतौ, गतौ अर्थात गति अर्थ में इण धातु है, उस धातु के पूर्व में जब आंग उपसर्ग लग जाएगा तो उसमें गुण होगा, और गुण हो करके अक्त्वा प्रत्यय जब इण धातु से करेंगे तो अक्त्वा को ल्यप आदेश होगा, तो इस प्रकार से एत्य बनता है। अर्थात इण गतौ धातु से अक्त्वा प्रत्यय, पुनः जब आंग उपसर्ग पूर्वक होगी तो समास हो जाएगा, अतः अक्त्वा को ल्यप आदेश हो जाएगा, तो एत्य, एत्य का अर्थ क्या होगा? गत्वा, जा करके। विमनसः विगतम मनः यस्याः सा विमना तस्याः विमनसः, जिसका मन विगत है अर्थात दुखी है, मन उसका उसके पास है ही नहीं, कहीं अन्यत्र लगा हुआ है, इसमें प्रादि समास है। विमनसः सीता के लिए यहाँ आया है। संधि विच्छेद वाले पदों को देखेंगे। दिनान्यमूनि, दिनानि प्लस अमूनि, कुछ दिन बिता करके, तो यहाँ यण संधि हो जाती है, दिनानि के इकार को या आदेश हो जाता है। नीत्वोत्सवेन, नीत्वा प्लस उत्सवेन, वा वकारोत्तरवर्ती आ और उत्सवेन घटक जो उ है दोनों के मध्य में गुण हो जाएगा, तो नीत्वोत्सवेन। जनकोद्य, जनकः अद्य, तो पहले यहाँ पे विसर्ग संधि, बाद में पूर्व रूप संधि। पूर्व रूप संधि की ये पहचान है, जहाँ पर ये आप खंडाकार देख रहे हैं, अवग्रह चिन्ह देख रहे हैं। द्या के पूर्व में जो चिन्ह है उसे अवग्रह कहा जाता है अथवा खंडाकार कहा जाता है, अर्थात खंड आकार खंडाकार। गतो विदेहान, गतः प्लस विदेहान विसर्ग संधि का उदाहरण होगा। उत्व होकर के गुण हुआ है यहाँ पर भी। देव्यास्ततो विमनसः, देव्याः ततः, तो देव्यास्ततः हो जाएगा, जुड़ करके यहाँ पे जो विसर्ग हुआ है वह असिद्ध हो जाएगा। ततः विमनसः, यहाँ पर ततो विसर्ग सिद्ध होके उत्व और गुण होकर के ततो विमनसः। धर्मासनाद विशति, धर्मासनात् विशति, अर्थात धर्मासन से हट करके, पंचमी है, पंचमी वियोग जहाँ होता है, अपाय जहाँ होता है, वहीं पंचमी विभक्ति होती है। तो यहाँ पर ता को दा हो रहा है, अर्थात जस्त्व संधि हो रही है। हमने चर्चा में कहा था कि प्रथम वर्ग को तृतीय वर्ग जहाँ संधि में होता है वह जस्त्व संधि होती है, तो यहाँ भी जस्त्व संधि है। और उक्ता वसंत तिलका तभजा जगौगह, इस लक्षण के आधार पर इस श्लोक में वसंत तिलका वृत्त है। पूर्व के श्लोकों में अनुष्टुप छंद था, लेकिन यहाँ इस श्लोक में वसंत तिलका छंद है। स्नेहात् सभाजयितुमेत्य दिनान्यमूनि, और इसी तर्ज पर गेया वसंत तिलका तभजा जगौगह। तो इस प्रकार से हमने इन श्लोकों को पढ़ा और जाना कि किस प्रकार से राजा राम सीता के खिन्न मन को शांत करने के लिए अंतःपुर में प्रवेश करते हैं और अयोध्या के शांति का कारण क्या है। इन सारी बातों को करते हुए सूत्रधार और नट दोनों ही पट से ओझल हो जाते हैं, क्योंकि ये तो नाट्य मंचन है, तो पट से ओझल हो जाते हैं और प्रथम अंक यहीं पर पूर्ण होता है। शेष भाग को हम आगे देखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।